Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की एथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी UPSSSSC PET की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की इस महत्वपूर्ण पुस्तक को ले सकते हैं। काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये। इस पुस्तक में 2100 से ज़्यादा प्रश्न और उनके उत्तर दिए हुए हैं और इसमें दो सॉल्व पेपर भी आपको देखने को मिलेंगे, पांच मॉडल पेपर भी दिए गए हैं। इस पुस्तक की खासियत ये है कि इसमें प्रश्नों की जो व्याख्या है वो काफ़ी अच्छी तरीके से दी गई। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कब सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की ये महत्वपूर्ण पुस्तकें मिल जाएंगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की और भी महत्वपूर्ण पुस्तकें आती हैं, चाहे वो लेखपाल भर्ती की हो, चाहे वो पुलिस कांस्टेबल की हो, चाहे वो Railway Group-D की हो, और इन सब की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचनाओं को और सबसे पहले बात कर लेते हैं कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर भर्ती की, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी भर्ती की। लिखा है एनएचएम के तहत 5505 सीएचओ की नियुक्ति होगी। नर्सिंग की पढ़ाई पूरी कर चुके बेरोजगारों के लिए खुशखबरी है। नेशनल हेल्थ मिशन एनएचएम प्रदेश में कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सीएचओ की भर्ती करने जा रहा है। इसका विज्ञापन जारी कर दिया गया है। 9 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन मांगे हैं। परीक्षा के आधार पर सीएचओ की भर्ती होगी। खास बात यह है कि आवेदन के लिए अभ्यर्थियों को कोई भी फीस नहीं देना। और नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है कि परीक्षा के आधार पर सीएचओ की भर्ती होगी और कोई फीस नहीं जमा करना है। एनएचएम की तरफ से संविदा के आधार पर 5505 पदों पर सीएचओ की भर्ती होगी। इसके लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी और बीएससी नर्सिंग डिग्रीधारी सीएचओ पद के लिए आवेदन कर सकेंगे। पहले चार माह का प्रशिक्षण होगा और यहाँ पर लिखा कि प्रशिक्षण के दौरान यहाँ पर दस हज़ार रुपये का मानदेय मिलेगा और वैसे सामान्य पैंतीस हज़ार रुपये का मानदेय दिया जाएगा। इन पदों पर सबसे ज़्यादा रिक्तियां हैं, देख सकते हैं। बहराइच में दो सौ संतानवे, बलरामपुर में दो सौ इकतीस, गोंडा में दो सौ अठारह, आजमगढ़ में दो सौ सत्रह और लखीमपुर में एक सौ अंठानवे। ये वो वाला स्वास्थ्य अधिकारी नहीं है जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है जिसका विज्ञापन आता है। अगली सूचना एसएससी की है। एमटीएस 2020 पेपर टू में नौ हज़ार सात सौ चौवन अभ्यर्थी सफल। कर्मचारी चयन आयोग ने मल्टीटास्किंग स्टाफ 2020 भर्ती की पेपर टू परीक्षा का परिणाम शुक्रवार को घोषित कर दिया है और अभिलेख सत्यापन के लिए नौ हज़ार सात सौ चौवन अभ्यर्थियों को योग्य पाया गया है। नीचे लिखा है तीन परीक्षाओं की तिथि भी जारी की गई है एसएससी के द्वारा।
एसएससी ने तीन परीक्षाओं की तिथि घोषित कर दी है। सांख्यिकी अधिकारी ग्रेड टू भर्ती 2021 की कंप्यूटर आधारित परीक्षा 13 अगस्त को कराई जाएगी। दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल ड्राइवर भर्ती 2022 के लिए 21 अक्टूबर को कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी और जबकि दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल भर्ती 2022 के लिए 27 और 28 अक्टूबर को कंप्यूटर अक्टूबर कंप्यूटर आधारित परीक्षा हो। अगली सूचना UPSSSC PET को लेकर के है। पीईटी 18 सितंबर को होने जा रहा है और यहाँ पर लिखा है कि कल आवेदन की आखिरी तारीख है। ये देखिए लिखा हुआ है, आप भी मौका ना गंवाएं। पहले पहले इसकी लास्ट डेट 27 तारीख थी, उसके बाद में 31 तारीख यानी कल कर, तक कर दी गई है। और लिखा हुआ कि Uttar Pradesh subordinate service selection commission की ओर से आयोजित की जाने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के आवेदन की अंतिम तारीख 31 जुलाई है और ये दूसरी बार परीक्षा हो रही है और इसके बाद में काफ़ी सारे एग्जाम होने हैं। UPSSSC से जो भी परीक्षाएं होंगी उसके लिए पीईटी अनिवार्य कर दिया गया है। पिछली बार 21 लाख लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था, लगभग साढ़े सत्रह लाख लोगों ने परीक्षा दी थी और इस बार 40 लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों ने आवेदन किया है और उम्मीद है कि लगभग 25 लाख छात्र इसकी परीक्षा देंगे। अगली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। कुछ जैसे हिंदी माध्यम के अभ्यर्थी स्वयं को हीन समझते हैं, कितनी सत्यता है। और ये बात है पीसीएस 2021 की जो साक्षात्कार चल रहे हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एक्सपर्ट्स ने जो मिथ हैं लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं के बारे में उसके जवाब दिए हैं और यहाँ पर जो प्रश्न पूछे गए हैं वो भी बताए गए हैं कि कल कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे यहाँ पर लिखा कि हिंदी माध्यम के अभ्यर्थी स्वयं को हीन समझते हैं, इसमें कितनी सत्यता है। ज्वलंत मुद्दे से जुड़े सवाल शुक्रवार को पीसीएस 2021 के इंटरव्यू में एक अभ्यर्थी से पूछा गया। ज्वलंत मुद्दों से जुड़े ऐसे ही कई सवाल इंटरव्यू में पूछे गए। अभ्यर्थियों को ऐसे सवाल का जवाब देने में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी। यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट दी गई है प्रश्नों की। जैसे यहाँ पर लिखा है कि जीएसटी की दरों ने किस प्रकार एल्यूमिनियम उद्योग को प्रभावित किया है। एल्यूमिनियम और प्लास्टिक दोनों ही पर्यावरण की दृष्टि से उपयुक्त नहीं है, फिर भी हम एल्यूमिनियम का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करते हैं। और भी बहुत सारे सवाल कोविड से पूछे गए, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और कुछ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से संबंधित भी प्रश्न पूछे गए, जैसे इसराइल और पश्चिम एशिया के संबंधों में धर्म की क्या भूमिका है, इस तरीके प्रश्न पूछे गए। और यहाँ पर देखिए पूछा गया सुन्नी गुट का नेतृत्वकर्ता कौन है और शिया गुट का नेतृत्वकर्ता कौन सा राष्ट्र। कुछ अन्य सवाल भी यहाँ पर दिए गए हैं जो पीसीएस 2021 के इंटरव्यू में पूछे गए हैं। भ्रष्टाचार से निपटने के लिए कुछ उपाय बताइए। पश्चिमी राष्ट्र मिडिल ईस्ट में इतने हस्तक्षेप क्यों करते हैं? शहरों में जल निकासी की समस्या से कैसे निपटा जाए? गोरा किसने लिखा है? तितली उपन्यास किसने लिखा है? साहबानो केस में क्या था? विशाखा गाइडलाइन क्या है? तो इस तरीके के जो सवाल हैं वो पूछे। अगली सूचना शिक्षक भर्ती के बारे में है। लिखा प्रदेश के सात सौ छियालीस कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों का मामला है। अफसरों की जिद में फंस गई है शिक्षकों की नियुक्तियां।
अफसरों की जिद में प्रदेश के 746 कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति फंस गई है। संगत असंगत विषय को आधार बनाते हुए बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों ने 14 जुलाई 2020 को सैकड़ों संविदा शिक्षकों को बाहर करने का आदेश जारी कर दिया था। अफसरों का तर्क था कि कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों में एक विषय की एक से अधिक शिक्षिकाएँ होने के साथ ही जो विषय नहीं है उस पद पर शिक्षक की नियुक्ति कर ली गई थी और इसके बाद में ना तो संगत असंगत विषय का मामला सुलझा और ना ही कुछ हुआ। और अभी तक ये सारे के सारे जो पद हैं 746 विद्यालयों के, ये पद अभी तक भरे नहीं गए। यूपीपीएससी दो सीधी भर्तियों के प्राप्तांक व कट ऑफ जारी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने दो सीधी भर्तियों का प्राप्तांक और कट ऑफ शुक्रवार को अपनी वेबसाइट पर जारी कर दिया। चिकित्सा शिक्षा विभाग के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के 11 प्रकार के पदों और प्राविधिक शिक्षा विभाग के तहत राजकीय पॉलिटेक्निक में चार प्रकार के पदों के प्राप्तांक व कट ऑफ अंक जारी किए। तो वहीं पर कुछ और परीक्षाओं के जो कट ऑफ और प्राप्तांक है वो आज जारी होंगे। लेखक प्रवक्ता भर्ती के प्राप्तांक भी आज जारी होंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग 30 जुलाई को lecturer electronics engineering, lecturer computer workshop instructor, machine shop और वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर लौह कला के प्राप्तांक एवं कट ऑफ अंक जारी करेगा, जो 5 अगस्त तक वेबसाइट पर उपलब्ध रहेंगे। आयोग के सचिव संयुक्त सचिव लखन लाल शिवहरे के अनुसार अभ्यर्थी अपनी जन्मतिथि और अनुक्रमांक के आधार पर, पर प्राप्तांक और कट ऑफ अंक इत्यादि देख सकते हैं। वहीं पर लिखा हुआ कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के कट ऑफ अंक आज जारी हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से चिकित्सा शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के विभिन्न पदों पर हुई सीधी भर्ती में शामिल अभ्यर्थियों के प्राप्तांक व कट ऑफ अंक तीस जुलाई को जारी कर दिए जाएंगे। वहीं पर असिस्टेंट प्रोफेसर से पहले प्राचार्यों की नियुक्ति होगी लिखा हुआ है। प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर अंग्रेजी के 133 पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की शुक्रवार को प्रस्तावित काउंसलिंग स्थगित कर दी गई। अब असिस्टेंट प्रोफेसरों से पहले प्राचार्य के पदों पर वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थियों की काउंसलिंग करा करके उन्हें कॉलेज आवंटित कर दिया जाएगा। इसके बाद में चयन बोर्ड के बारे में भी कुछ सूचना है, जैसे छह विद्यार्थियों का साक्षात्कार होना था तो छह में से चार अभ्यर्थी ही पहुंचे हैं और अब ये जो भर्ती है वो कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद में अब परिणाम जारी होगा और इसमें कुल पद थे 632, लेकिन इसमें छह लोगों के साक्षात्कार नहीं हो पाए थे, इसलिए ये पूरा का पूरा जो परिणाम वो रुका हुआ था। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।